हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा बीएससी में practical chart पर कौन-कौन से डायग्राम आप लोग बनाकर ले जा सकते हैं। तो नंबर फर्स्ट जो डायग्राम आप लोग अपने practical chart पर बनाकर ले जा सकते हैं वो है अपोहन, यानी कि ये अपोहन यंत्र। इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये क्या होता है, इसके अंदर क्या किया जाता है। जैसे ये एक मतलब घुलित, इसके अंदर कुछ घुलित पदार्थों का घोल डाला जाता है जिसमें आयन अणु होते हैं और जिसको वैद्युत अपघटन पर चार्ज देकर गुजारते हैं, तो इस पे जो पदार्थ होते हैं वो शुद्ध प्राप्ति होती है जिसको अपोहन कहते हैं। और इसके बारे में आप लोगों को अच्छे से जानकारी होनी चाहिए कि अपोहन के अंदर कैसे पदार्थों को, घुलित पदार्थों को डाला जाता है, ये किस तरीके से काम करती है। जैसे हमारी झिल्ली होती है, पारगम्यता होती है, उसी हिसाब से ये भी काम करती है। तो आप लोगों का इसके बारे में अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। और नंबर सेकंड डायग्राम है वो है ऑस्टवाल्ड प्रोसेस, यानी कि ऑस्टवाल्ड प्रक्रम। इसके बारे में भी आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ के चले जाएं ताकि आप लोगों से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछें तो आप लोग अच्छे से उसका जवाब दे सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि हम कभी भी ऐसी वीडियो बनाएं तो आप तक पहुंचती रहे। और नंबर और नंबर थर्ड डायग्राम आप लोग ये हेबर प्रक्रम जिसमें अमोनिया का निर्माण किया जाता है ये बनाकर ले जा सकते हैं। आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। उसके बाद में आप लोग ये स्कैटरिंग ऑफ एक्सरे का भी डायग्राम बनाकर ले जा सकते हैं। ये वही डायग्राम है जो आप लोगों ने इसके बारे में तो फर्स्ट ईयर और इंटर में भी पढ़ा होगा। जो रदरफोर्ड ने जो प्रक्रम किया था, प्रोसेस किया था, ये वही प्रोसेस है। नाभिक, नाभिक के चारों ओर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो रदरफोर्ड ने जो प्रक्रम किया था जिसमें एक सोने की पतली पतरी से गुजारा था, इलेक्ट्रॉन की बमबारी की थी, तो इलेक्ट्रॉन जो थे वो चारों दिशाओं में भाग रहे थे। कुछ सीधे कण प्राप्त हुए थे, लगभग 99.1% जो थे वो सीधे कण थे, कुछ टेढ़े मेढ़े इधर उधर को भागे थे। तो ये इसी बात को दर्शाता है। तो आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से जानकारी होनी चाहिए और उसके बाद आप लोग इस डायग्राम को भी अपनी बुक में बनाकर ले जा सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें।